Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affair session में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है तारीख 30 जुलाई 2022 और आज से रिलेटेड, आज से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होने वाली है उसे मैं आपके लिए डिस्कस करूंगा। ये करंट अफेयर भारत के किसी भी एग्जाम के लिए जरूरी है। भारत का कोई भी एग्जाम हो, करंट अफेयर्स यदि पूछा जाएगा तो आप Daily Current Affairs पढ़ते रहें, बहुत सारे क्वेश्चन आपके यहीं से कवर होने वाले हैं। दोस्तों यदि आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डेली आपको Root Application पर पीडीएफ मिल जाएगा डेली फ्री में। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों रात को आपको टेस्ट भी देना है। रात को 10 बजे टेलीग्राम पर टेस्ट होगा, Root Application पर टेस्ट होगा, तो डेली टेस्ट भी दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, याद रखिएगा, संघर्ष से कभी नहीं डरना चाहिए, स्ट्रगल से कभी नहीं डरना चाहिए, क्योंकि ये भी एक प्रकार की स्टोरी होगी, कहानी होगी जो सफल होकर सबको सुनानी है। दोस्तों यदि आसानी से सफल हो जाएंगे तो क्या सुनाएंगे लोगों को कि आपने कितनी आसानी से सफलता प्राप्त कर ली। जितना बड़ा संघर्ष होगा, याद रखना, उतनी ही बड़ी तुम्हारी जीत होगी। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आप सभी के सामने आने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, अपने पास आप नोटबुक लेके रखें ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बताऊं उसे नोट भी करते रहिए। तो पहला प्रश्न रहा, हाल ही में कौन सा राज्य सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना? Very very important question. Which has become the first state in India to introduce semiconductor policy? तो इसका सही उत्तर है गुजरात राज्य। गुजरात राज्य सेमीकंडक्टर नीति को शुरू करने वाला भारत का पहला स्टेट बना है। दोस्तों सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल कहां पर होता है? जितनी भी आप इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस यूज करते हैं, mobile phone, diode, transistor, integrated circuit, ये सब किससे बने होते हैं? सेमीकंडक्टर से बने होते हैं। सेमीकंडक्टर का एक अहम रोल है हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में। दोस्तों इस पॉलिसी के तहत क्या किया जाएगा, इसका उद्देश्य क्या है? गुजरात में सेमीकंडक्टर की fabrication unit, display fabrication unit, silicon photonics और सेमीकंडक्टर असेंबली, इसकी टेस्टिंग, इसकी मार्किंग और इसकी पैकेजिंग जैसी जितनी भी फैसिलिटीज हैं उन सभी को आकर्षित करने के लिए नीति लागू की गई है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मैंने आपको पढ़ाया भी था कि Dholera special investment region SIR में 5000 से 10000 के एकड़ में एक सेमीकॉन सिटी भी स्थापित किया जा रहा है। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑप्शंस में लिखा हुआ हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड। आइए प्रत्येक राज्यों के चीफ मिनिस्टर के नाम के बारे में जान लेते हैं। तो गुजरात राज्य के चीफ मिनिस्टर क्या नाम है इनका? भूपेंद्र रजनीकांत पटेल। क्या नाम है इनका?
भूपेंद्र रजनीकांत पटेल यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर। क्या नाम है? मनोहर लाल खट्टर। मध्य प्रदेश के सीएम है शिवराज सिंह चौहान। क्या नाम है इनका? शिवराज सिंह चौहान। उत्तराखंड के हाल ही में सीएम बनाए गए, इनका क्या नाम है? पुष्कर सिंह धामी। क्या नाम है? पुष्कर सिंह धामी। हाल ही में उत्तराखंड के 12 नंबर के बारहवें उत्तराखंड के सीएम बनाए गए हैं। दोस्तों यहाँ पे शब्द लिखा हुआ सेमीकंडक्टर, तो मैं आपको समझाता हूँ कि सेमीकंडक्टर का मतलब क्या होता है। सेमीकंडक्टर को हिंदी में बोलते हैं अर्धचालक। क्या बोलते हैं इसको? अर्धचालक। आप समझ गए होंगे कि सेमीकंडक्टर किसे कहते हैं। ऐसा कोई भी पदार्थ जो पृथ्वी में मौजूद है, जो सुचालक भी है और कुचालक भी है, यानी कंडक्टर का भी काम करता है, इससे बिजली बह भी सकती है, इलेक्ट्रॉन फ्लो भी हो सकते हैं और इंसुलेटर का भी काम करता है, यानी जिसमें दोनों प्रॉपर्टी हो, जो कंडक्टर की तरह भी काम करे और जो इंसुलेटर की तरह काम करे, दोनों पदार्थ किस पे गुण पाए जाते हैं उसे हम सेमीकंडक्टर कहते हैं। ऐसे पदार्थ को, ऐसे मटेरियल को हम अर्धचालक कहते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि इसका इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में होता है, जैसे डायोड बनाना, ट्रांजिस्टर बनाना, आईसी चिप बनाना, इंटीग्रेटेड सर्किट बनाना, इन सब में निर्माण होता है किसका? अर्धचालक का। दोस्तों अर्धचालक का जो रेजिस्टेंस होता है ना, याद रखिएगा पूछा जाता है, इसकी जो प्रतिरोधकता होती है कुचालक पदार्थ से थोड़ी अधिक होती है और सुचालक से कम होती है, बीच में होती है। अब देखिए एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से अर्धचालक होते हैं, पूछा जा सकता है। सिलिकॉन, सबसे ज्यादा सिलिकॉन यूज होता है, जर्मेनियम, आर्सेनाइड, गैलियम, ये जो एग्जाम्पल्स हैं सेमीकंडक्टर के एग्जाम्पल हैं। तो देखिए friends, second important current affairs आप सभी के सामने आने वाला है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया गया? When is international tiger day celebrated? तो हर साल 29 जुलाई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। 29 जुलाई को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। बाघों के संरक्षण के लिए, बाघों के इंपॉर्टेंस को बताने के लिए, अवेयर करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। देखिए इसकी शुरुआत कब से हुई है? 2010 से हुई है। रूस के सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर समिट से इसकी शुरुआत हुई है और पहला विश्व बाघ दिवस मनाया गया था। इसमें क्या हुआ था दोस्तों इस सम्मेलन में? इसमें जो टाइगर एरिया वाले टोटल 13 देश हैं वो इसमें सम्मिलित हुए थे। इन सभी देशों ने मिलकर के संकल्प लिया था कि हम 2022 तक जंगली बाघों की जो आबादी है उसे दुगना कर देंगे। अब देखिए थीम याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थीम है India launches project tiger to revive the tiger population. दोस्तों एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बाघों के संरक्षण के लिए कब परियोजना स्टार्ट की गई? तो बाघ परियोजना दुनिया में अच्छी तरीके से प्रचारित वन्य जीव अभियानों में से एक है और इसकी शुरुआत 1973 में की गई।
देखिए फ्रेंड्स, यदि आपसे पूछा जाए कि सबसे पहला टाइगर प्रोजेक्ट कहाँ पर स्टार्ट हुआ है, उत्तराखंड राज्य में स्टार्ट हुआ है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान में। पश्चिम बंगाल में सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान है, एमपी में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, राजस्थान में सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान है, असम में मानस राष्ट्रीय उद्यान है और केरल में है पेरियार राष्ट्रीय उद्यान। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको समझाता हूं कि बाघों की संख्या दुनिया में कहां पर कितनी है और भारत में कौन सा राज्य सबसे आगे है। भारत में सबसे पहला नंबर है एमपी का। एमपी को टाइगर स्टेट कहा जाता है, एमपी को लेपर्ड स्टेट भी कहा जाता है। देखिए दूसरा नंबर आता है कर्नाटक का, 524 है। तीसरा नंबर आता है उत्तराखंड राज्य का, चौथा नंबर है महाराष्ट्र का, पांचवा नंबर है तमिलनाडु का और छठवां नंबर है केरल का। तो इस प्रकार से आपने देखा बाघों की संख्या सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश राज्य में पाई जाती है। भारत ने बाघों के संरक्षण के लिए बहुत ही अच्छा काम किया है। हालांकि एक डाटा बहुत ही चौंकाने वाला है कि बाघों की बहुत सारी मौतें भी हुई हैं पिछले तीन से चार सालों में। दुनिया में सबसे ज्यादा बाघों की संख्या भारत में है। 2019 के डाटा के अकॉर्डिंग 2603 3346 के बीच में ये एस्टिमेट है, एग्जैक्ट मैं आपको नहीं बता पाऊंगा। तो 2019 में ये भारत का डाटा है। सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में बाघों की संख्या भारत में है। दूसरे नंबर पर रशिया है, तीसरे नंबर पर चाइना है, चौथे नंबर पर वियतनाम है। तो चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं question number third, very very important question. हाल ही में इसरो के द्वारा वैश्विक ग्राहकों के उपग्रह लॉन्च करके कितनी विदेशी मुद्रा को प्राप्त किया गया है? How much foreign exchange has been received by ISRO by launching satellites of global customer? तो इसका सही उत्तर है 279 मिलियन डॉलर। दोस्तों इतना पैसा इकट्ठा किया है इसरो ने। और देखिए फ्रेंड्स, ये भारत के लिए बहुत अच्छी बात है। एक समय था कि जब भारत का कोई सैटेलाइट कोई देश लॉन्च नहीं कर रहा था, लेकिन फ्रेंड्स आज का समय इतना बदल गया है कि भारत दूसरे देशों के सैटेलाइट को अपनी जगह से लॉन्च कर रहा है। तो भारत का जो स्पेस टेक्नोलॉजी है ये तो मजबूत हुआ ही है, साथ में भारत की जो अर्थव्यवस्था है स्पेस टेक्नोलॉजी की मदद से बढ़ रही है। तो इसरो ने फ्रेंड्स ग्लोबल कस्टमर्स के लिए उपग्रह को लॉन्च करके विदेशी मुद्रा में 279 मिलियन डॉलर ऐड किए हैं। इसरो ने अपनी कमर्शियल कंपनियों के साथ मिलकर पीएसएलवी, जिसे हम बोलते हैं पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इस पे 34 देशों के 345 विदेशी उपग्रहों को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। चलिए फ्रेंड्स, इसरो से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बिंदुओं पर डिस्कस कर लेते हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। इसरो का हेडक्वार्टर कहां पर है? बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? बेंगलुरु में है। इसरो की स्थापना कब हुई है? 15 अगस्त 1969 को इसकी स्थापना हुई है। प्रेजेंट में इसके चेयरमैन कौन है? Doctor S Somnath. क्या नाम है इनका? Doctor S Somnath. किस नंबर के ये? ये 10वें नंबर के चेयरमैन है, अध्यक्ष हैं।
दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हाल ही में जो इसरो के द्वारा किए गए हैं, आइए देखते हैं। हाल ही में फ्रेंड्स 30 जून को इसरो ने PSLV C fifty three mission ने सिंगापुर के तीन ग्राहक उपग्रहों को लॉन्च किया है। पहला है DSEU, NISAR और स्कूप वन, इसको सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। इसरो से रिलेटेड कुछ फुल फॉर्म है जो आपसे पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे एसएलवी का फुल फॉर्म है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ASLV का है enhance satellite launch vehicle, PSLV है polar satellite launch vehicle, GSLV है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और लास्ट है एसएसएलवी, इसे बोलते हैं स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। कुछ इंपॉर्टेंट मिशन है आगामी जो इसरो से रिलेटेड है, पूछे जा सकते हैं। गगनयान मिशन भारत का पहला अंतरिक्ष मिशन है, 2023 में गगनयान मिशन लॉन्च होगा। चंद्रयान थ्री मिशन चंद्रयान थ्री 2022 के तीसरी तिमाही के दौरान लॉन्च होगा। इसके अलावा दोस्तों भारत जो है शुक्रयान मिशन को भी लॉन्च करने वाला है। इसरो भी शुक्र ग्रह के लिए एक मिशन की योजना बना रहा है। शुक्रयान मिशन 2024 तक लॉन्च किया जाएगा। फोर्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आने वाला है, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में किसने फार्मूला वन से संन्यास लेने की घोषणा की है? Recently who has announced his retirement from Formula One. तो दोस्तों बहुत बड़ा नाम है ये और ये है सेबेस्टियन वेटल। क्या नाम है इनका? Sebastian Vettel. Lewis Hamilton British player है, माइकल शुमाकर जर्मन प्लेयर है, मैक्स वेरस्टेपन नीदरलैंड के प्लेयर हैं। दोस्तों चार बार के वर्ल्ड चैंपियन है सेबेस्टियन वेटल। इन्होंने 2022 सीजन के अंत में फार्मूला वन से संन्यास लेने की घोषणा की है। सेबेस्टियन वेटल किस देश के रहने वाले हैं? जर्मनी। वेटल ने इसकी शुरुआत 2007 में की थी friends. Lewis Hamilton, Michael Schumacher के बाद सेबेस्टियन वेटल की बात करें तो सबसे अधिक ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाले तीसरे व्यक्ति हैं। इन्होंने टोटल 53 ग्रैंड प्रिक्स अपने नाम किए हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज की सबसे पहली नॉलेज फैक्ट्री आपके सामने आने वाली है। आज की नॉलेज की फैक्ट्री में मैं आपसे डिस्कस करूंगा अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के बारे में, इंटरनेशनल बाउंड्रीज के बारे में। तो देखिए पहला है भारत और चीन के बीच में है मैकमोहन रेखा, भारत और पाकिस्तान के बीच में है रेड क्लिफ रेखा, जर्मनी और पोलैंड के बीच में है हिंडनबर्ग रेखा, 38 डिग्री पैरेलल रेखा यानी 38वीं समानांतर रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच में है। जर्मनी और फ्रांस के बीच में कौन सी रेखा है फ्रेंड्स? मैगिनॉट रेखा है। 49 यानी उनचासवीं समानांतर रेखा है अमेरिका और कनाडा के बीच में। रूस और फिनलैंड के बीच में है मैन रहीम रेखा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है? डूरंड रेखा है। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक नंबर तो आपका पक्का है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत जरूरी है।
देखिए फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको दे दूं, डाउनलोड कीजिए Root Application. यहाँ पर आपको मिलेगा लाइव बैचेस, बहुत सारे विषयों के आपको लाइव बैचेस मिलेंगे, बहुत सारे कोर्सेस आने वाले हैं, बहुत सारे टीचर आने वाले हैं जहाँ पर आपको लाइव पढ़ाएंगे।
अभी प्रेजेंट में यहाँ पर कौन-कौन से बैच चल रहे हैं? साइंस स्पेशल बैच जो कि मेरे द्वारा चलाया जा रहा है, history special batch, arithmetic special batch by Nishit sir, polity special batch by Pankaj sir. तो ये सारे स्पेशल बैचेस चल रहे हैं। आपको लाइव एनरोल करना है Root Application पर। यदि आपको इन सभी बैचेस को ज्वाइन करना है तो आप Root Application को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर आपको ये सारे बैचेस मिलेंगे। बहुत सारे अमेजिंग कोर्सेज आने वाले हैं, अपने बैचेस के लिए एनरोल करें।
अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स आप सभी के सामने रहा। हाल ही में इंग्लैंड के लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम किस भारतीय क्रिकेटर के नाम पर रखा गया है? England Leicester cricket ground is named after which Indian cricketer? तो इसका सही उत्तर है Sunil Gavaskar. Leicester cricket ground का नाम क्या रखा गया है? सुनील गावस्कर जी के नाम पर रखा गया है। ये जो ग्राउंड है फ्रेंड, इसकी ओनरशिप किसके पास है? Bharat sports and cricket club के पास है। सुनील गावस्कर की बात करें तो भारत को क्रिकेट के क्षेत्र में बहुत ऊंचाइयों में पहुंचाने वाले व्यक्ति हैं सुनील गावस्कर, और इनको सम्मान देने के लिए इस स्टेडियम का नाम गावस्कर ग्राउंड रखा गया है। सबसे अधिक शतक भी लगाए थे, एक समय इनका रिकॉर्ड था 34 का। दोस्तों 10,000 रन पहुंचने वाले, 10,000 रन बनाने वाले सबसे पहले क्रिकेटर भी थे। देखिए इनकी बात कर ले तो 1983 में जब भारत वर्ल्ड कप को जीता था क्रिकेट में, तब ये विजेता टीम के हिस्सा भी थे। अमेरिका की केटकी में एक मैदान का नाम भी सुनील गावस्कर के नाम पर रखा है। दूसरा, उनके सम्मान में तंजानिया की जंजीबार में बनाया जा रहा है। सुनील गावस्कर को देखिए उपनाम से भी जाना जाता है, सुनील गावस्कर को सनी कहा जाता है और लिटिल मास्टर के नाम से भी जानते हैं। सनी और लिटिल मास्टर के नाम से सुनील गावस्कर को जाना जाता है। देखिए friends, next important current affairs ये रहा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में प्लास्टिक कोटिंग वस्तुओं पर रोक लगा दी है? Which state government has banned plastic coating items in the state? तो दोस्तों ये फैसला हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने लिया है। दोस्तों हाल ही में महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बने, इनका क्या नाम है? एकनाथ शिंदे। मैंने आपको बताया था एकनाथ शिंदे जी ने घोषणा की है कि राज्य में प्लास्टिक कोटिंग या प्लास्टिक लेमिनेटेड वस्तुओं पर रोक लगा दी गई है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? प्लास्टिक युक्त वस्तुओं के उपयोग को कम करना और देखिए फ्रेंड्स, घटिया प्लास्टिक के प्रवाह को भी कम करना। महाराष्ट्र सरकार ने 2018 में फैसला लिया था कि प्लास्टिक सामग्री का निर्माण, उपयोग, बिक्री, वितरण और जो उसका स्टोरेज है उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हमने महाराष्ट्र राज्य की की है, तो महाराष्ट्र राज्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखिए लोकेशन पर यह है महाराष्ट्र। हम ये जानते हैं कि महाराष्ट्र राज्य के पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं। तो पहला नंबर है गुजरात, दूसरा नंबर है एमपी, तीसरा नंबर है गोवा, चौथा है कर्नाटक और पांचवा है तेलंगाना। ये पांच राज्य और ये छठवां है छत्तीसगढ़। तो ये छह राज्य जो हैं महाराष्ट्र की सीमा को छूते हैं।
महाराष्ट्र राज्य का गठन कब हुआ था? 1 मई 1960 को। महाराष्ट्र के प्रेजेंट में गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। एकनाथ शिंदे यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। डिप्टी चीफ मिनिस्टर कौन है? देवेंद्र फडणवीस जी हैं। यहाँ पे विधानसभा सीट की बात करें तो 288 है। विधान परिषद की सीटें 78 है, राज्यसभा में 19 सीटें हैं। लास्ट में बात करें लोकसभा सीट की तो यहाँ पे लोकसभा सीटें 48 है। Next important seventh current affair ये रहा। हाल ही में किस राज्य में पहला महिला बैंक खुलने जा रहा है? In which state the first women's bank is going to open? तो दोस्तों कहाँ पे खुलने जा रहा है? राजस्थान राज्य में पहला महिला बैंक खुलने जा रहा है। राजस्थान सरकार ने हाल ही में राजस्थान महिला निधि नामक महिला संचालित सहकारी बैंक स्थापित करने का फैसला किया है। दोस्तों इसके लिए तेलंगाना सरकार के स्त्री निधि क्रेडिट सहकारी संघ के साथ समझौता भी किया गया है। इसका मेन उद्देश्य है महिलाओं को मजबूत करना, महिला सशक्तिकरण को बढ़ाना इसका प्रमुख उद्देश्य है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट आप सभी के सामने ही रहा। Question number eight very very important question. हाल ही में विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस कब मनाया गया? When is world nature conservation day observed? तो नेचर कंजर्वेशन डे हर साल 28 जुलाई को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है फ्रेंड्स? जो प्रकृति है, नेचर है और जो नेचुरल रिसोर्सेस है, इनके कंजर्वेशन के बारे में लोगों को जागरूक करना, लोगों को बताना इनके महत्व के बारे में। देखिए थीम याद रखिएगा, थीम है 2022 की living in harmony with nature. दोस्तों संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन के अनुसार ये बताया गया है 2050 तक पृथ्वी की जो सबसे ऊपरी मिट्टी है, इसकी सबसे जो ऊपरी लेयर है, ऊपरी मिट्टी है, 90% इसकी रिस्क पोजीशन बनी हुई है, यानी खतरे में है। दोस्तों जो भी हम खाद्यान्न का उत्पादन करते हैं वो इस मिट्टी के संरक्षण की वजह से, इस मिट्टी की वजह से होता है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं डिस्कस करूंगा पर्यावरण से रिलेटेड इंपॉर्टेंट दिवस के बारे में। तो देखिए हर साल वर्ल्ड सॉइल डे मनाया जाता है 5 दिसंबर को। विश्व घरेलू गौरैया दिवस हर साल 20 मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड एलिफेंट डे हर साल 12 अगस्त को मनाया जाता है। 26 नवंबर को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर कंजर्वेशन डे मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस का मनाया जाता है 16 सितंबर को। 22 सितंबर को मनाया जाता है विश्व गेंडा दिवस। World earth day very very important 22 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व महासागर दिवस ये 8 जून को मनाया जाता है। दोस्तों आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आप सभी के सामने आने वाला है। भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत कौन है जिसे हाल ही में भारतीय नौसेना को सौंप दिया गया है? Which is the first indigenous aircraft carrier of India which has been recently handed over to the Indian Navy? तो दोस्तों इसका नाम है आईएनएस विक्रांत। आईएनएस विक्रांत जो है भारत का पहला इंडिजीनियस विमान वाहक पोत है।
दोस्तों, भारतीय नौसेना ने कोचिन शिपयार्ड के द्वारा, किसके द्वारा? कोचिन शिपयार्ड के द्वारा जो बनाई गई है स्वदेशी विमान वाहक विक्रांत, इसकी डिलीवरी प्राप्त कर ली है। आईएनएस विक्रांत को बहुत सारे परीक्षण से गुजरना पड़ा था। आईएनएस विक्रांत अगस्त 2021 से और जुलाई 2022 के बीच ये व्यापक बंदरगाह और समुद्री परीक्षणों के बाद नौसेना को सौंपा गया है। दोस्तों, आईएनएस जो विक्रांत है, इसमें जो उपकरण लगाए गए किसकी मदद से लगाए? Bharat electronics, Bharat heavy electricals, garden reach ship builders और इंजीनियर सहित कई भारतीय उद्योगों से इसका उपकरण प्राप्त किया गया है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि आईएनएस विक्रांत जो है, इसके एयर विंग में मिग 29 के KUV fighter jet, Kamov 31, M S sixty R multi role helicopter, ऐसे टोटल 30 विमान इसमें शामिल हो सकते हैं। चलिए दोस्तों, आइए डिस्कस करते हैं करंट अफेयर्स की रसमलाई में 2021 के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को। हर साल विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को। किस शहर में भारत का पहला क्रिप्टोगैमिक गार्डन खुला है? देहरादून में। किस अभिनेत्री ने द प्रेगनेंसी बाइबल नामक इस पुस्तक को लॉन्च किया है? करीना कपूर ने। किसने वर्ष 2021 के स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता को जीता है? जाइला आवन गार्डे ने। अमेजन ने भारत के किस शहर में अपना डिजिटल केंद्र स्थापित किया है? सूरत में। दोस्तों, आइए देखते हैं 29 जुलाई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न रहा, पीवी सिंधु और किसको राष्ट्रमंडल खेलों सीडब्ल्यूजी 2022 के लिए भारत का ध्वजवाहक किसे नॉमिनेट किया गया? तो पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह को। विदेश मंत्री एस जयशंकर एससीओ की बैठक में भाग लेने के लिए किस देश की यात्रा पर गए? उज्बेकिस्तान की यात्रा पर ये हैं। भारत की सबसे अमीर महिला कौन बनी है? तो इनका नाम है रोशनी नाडर मल्होत्रा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये किस कंपनी की मालिक हैं। हाल ही में किस देश को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की एसोसिएट सदस्यता दी गई है? कंबोडिया को, उज्बेकिस्तान को, कोटे डी आइवर को। फिफ्थ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन रहा, हाल ही में बलविंदर सफरी का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो ये गायक थे। किस देश में 300 साल के बाद लूलू रोज नाम का सबसे बड़ा गुलाबी हीरा मिला है? अंगोला में। विश्व हेपेटाइटिस दिवस किस दिन मनाया जाता है? 28 जुलाई को। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, भारतीय पहलवान सूरज वशिष्ठ ने अंडर 17 वर्ल्ड चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है। नाइन्थ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन है रहा, कौसर सिद्दीकी को किस भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? उर्दू भाषा के लिए। नशा मुक्त भारत अभियान में बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट किसे चुना गया है? एमपी को। मैं आपसे प्रश्न करने वाला हूं जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। 2018 की गणना के अनुसार मध्य प्रदेश में टोटल कितने टाइगर हैं, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
डियर स्टूडेंट्स, ये था 29 जुलाई के करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने Daily Current Affairs में 30 जुलाई के करंट अफेयर्स को भी आपके लिए कवर किया। आपके अंदर वो जज्बा है, वो जज्बात है जो कि हमारी फैमिली को आगे लेके जा सकता है। तो दोस्तों आज मैं फिर से कहूँगा, अपने हर एक दोस्तों को शेयर करें ताकि वो भी इस डेली करंट अफेयर का फायदा उठा सके। मात्र 15 से 20 मिनट में हम इतनी सारी जानकारी सीख लेते हैं 20 मिनट्स में। पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो don't forget to subscribe and press the bell icon button. Keep liking, keep sharing your channel Crazy GK Trick.